दोस्तों शायद आपके फोन में भी कुछ इस प्रकार का Emergency Alert मैसेज गया होगा और ये मैसेज इस प्रकार आता है भाई कि आप डर जाएंगे। मेरे पास भी जब ये मैसेज आया तो होता क्या है कि आपके मोबाइल फोन में ऑटोमेटिकली ये मैसेज जो है डिस्प्ले हो जाएगा। आपका फोन जो है बंद है या फिर चालू है, आप चला रहे हैं, कोई फर्क नहीं पड़ता, ये मैसेज दिखेगा और तेजी से आवाज भी करेगा। ऐसा लगेगा कि अब तो मेरा जो फोन है वो ब्लास्ट होने वाला है, उड़ने वाला है। भाई हम मोबाइल के पास सट नहीं रहे थे, ऐसा बज रहा था और साथ में ये मैसेज में टों टों कर रहा था। भाई आप एकदम डर जाएंगे, रियल बता रहा हूं। और शायद आपके पास भी ये मैसेज पहुंचा होगा, अगर नहीं पहुंचा है तो हो सकता है कुछ दिन में पहुंच जाए, क्योंकि ये टेस्टिंग चल रही है। तो चलिए सबसे पहले हम इस मैसेज को पढ़ते हैं, उसके बाद जानते हैं कि आखिरकार ये मैसेज आप तक क्यों भेजी जा रही है, इसके पीछे क्या रीजन है, ताकि आप डरे ना और आप इसका लाभ उठा पाएं। चलिए दोस्तों यहां पर देखिए, सबसे पहले इंग्लिश में आया था ये मैसेज, ठीक है। यहां पर देखिए दो मैसेज है, कुछ देरी के बाद ये वाला, 10 मिनट के बाद ये वाला मैसेज आया था, ठीक है। तो सबसे पहले इंग्लिश वाला पढ़ते हैं, बस इसी का जो है यहां पर हिंदी है, ओके। और भी हो सकता है कि भाई और भी ये टेस्टिंग ऐसा चले कि और भी भाषाओं में जाए, क्लियर। चलिए खैर कोई बात नहीं, यहां पर इंग्लिश वाला पढ़ते हैं, क्या लिखा गया है पहले यहां पर देखिए, this is a sample testing message. सबसे पहली बात तो यहां पर लिख दिया गया कि यह एक सैंपल टेस्टिंग मैसेज है, यानी कि टेस्ट किया जा रहा है, okay. Sent through cell broadcasting system by department of telecommunication government of India. Please ignore this message as no action is required from your end. यानी आपके तरफ से किसी भी कार्रवाई की जरूरत नहीं है अगर ये मैसेज आता है तो। This message has been sent to test Pan India Emergency Alert System being implemented by National Disaster Management Authority. इसी के द्वारा जो है ये इंप्लीमेंट किया जा रहा है। It aims to enhance public safety and provide timely alerts during emergencies. तो यहां पर स्पष्ट बताया गया कि भाई इमरजेंसी के समय में यहां पर जो है इस तरह का मैसेज भेज करके आपका सुरक्षा किया जा सकता है। चलिए इसी चीज को हम हिंदी में देखते हैं ताकि आपको चीजें और भी आसानी से समझ में आ जाए। लिखा गया यह भारत सरकार के दूरसंचार विभाग द्वारा, दूरसंचार विभाग द्वारा सेल ब्रॉडकास्टिंग सिस्टम के माध्यम से भेजा गया एक नमूना परीक्षण संदेश है, ठीक है, यानी परीक्षण यानी टेस्टिंग चल रहा है। कृपया इस संदेश पर ध्यान ना दें क्योंकि इस पर आपकी ओर से किसी कार्रवाई की आवश्यकता नहीं है। यह संदेश राष्ट्रीय आपदा प्रबंधन प्राधिकरण द्वारा कार्यान्वित किए जा रहे अखिल भारतीय आपात अलर्ट सिस्टम को जांचने हेतु भेजा गया है। इस सिस्टम का उद्देश्य सार्वजनिक सुरक्षा बढ़ाना और आपात स्थिति के दौरान समय पर अलर्ट प्रदान करना है। और यहाँ पर टाइम भी जो है दिखता है। ओके दोस्तों, ये जो मैसेज भेजा जा रहा है और जिस प्रकार ये मैसेज आता है ना, एक अच्छा विकल्प है कि आपको अलर्ट कर दिया जाए, आपको सावधान कर दिया जाए अगर किसी तरह की आपदा आने की संभावना या फिर आ रही हो।
चाहे वह भूकंप है, सुनामी है, बाढ़ है, या फिर आंधी तूफान है, या फिर किसी तरह का हवाई हमला है, या फिर जमीनी हमला है, जिस तरह का भी हो सकता है कि भाई आपदा जो है दो तरह का होता है, एक प्राकृतिक आपदा और साथ में एक होता है मानव निर्मित आपदा, जो अभी युद्ध हो रहे हैं, आप देख रहे हैं कि भाई ये हमास और इजराइल में हो रहा है, तो ऐसी स्थिति में भी जो है ये मैसेज भेज करके लोगों को सावधान किया जा सकता है और इसमें कुछ चीज़ें बचने का उपाय भी दी जा सकती है। ठीक है, तो ये आखिरकार हुआ कैसे दोस्तों? पिछले साल जो है, पिछले साल 20 जुलाई, 20 जुलाई को क्या हुआ था, डिपार्टमेंट ऑफ टेलीकम्युनिकेशन जो है ना, डिपार्टमेंट ऑफ टेलीकम्युनिकेशन और साथ में एनडी यानी नेशनल disaster management अथॉरिटी, ये दोनों जो है यहाँ पर कोलैबोरेट किए हैं। ठीक है, ये ट्वीट में करके बताया गया था डिपार्टमेंट ऑफ टेलीकम्युनिकेशन और ये नेशनल disaster management अथॉरिटी दोनों ने कोलैबोरेट किया है। और क्यों किया है, इसके पीछे रीजन ये है, सबसे मुख्य बिंदु ये है कि इस तरह का एक सिस्टम बना, बनाना है, अलर्ट सिस्टम बनाना है, ताकि भाई ज़्यादा से ज़्यादा लोगों की जान की सुरक्षा की जा सके किसी भी आपात स्थिति में, इमरजेंसी की स्थिति में। ठीक है, किसी तरह का भी आपदा आता है तो उससे बचाने का एक सही विकल्प हो सकता है और इसके लिए जो है ये टेस्टिंग की जा रही है। तो इससे आपको डरना नहीं है, ये जो कार्य है आपके लिए ही किया जा रहा है। अगर आपके क्षेत्र में भाई कोई भी अगर आपदा आएगी तो भाई पूरे देश में तो नहीं आएगा, हो सकता है कि सीमित क्षेत्र में भी आवे, हो सकता है पूरे देश में भी आ जाए, जो भी है, तो उस हिसाब से भी भेजने का जो है पूरा टेस्टिंग किया जा रहा है। जब तक टेस्टिंग होगा नहीं तब तक सही से मैसेज भेजा कैसे जाएगा, सिंपल सी बात है। तो अभी टेस्टिंग चल रही है, समय आने पर जो है बाद में जो है ये चीज एक्चुअल में प्रयोग किया जाएगा। अगर किसी तरह का आपदा आता है तो फिर इस तरह का मैसेज आपको देखने को मिलेगा और वहां पर कुछ सजेशन भी आपको देखने को मिल सकता है। और ये जो सिस्टम है दोस्तों, ये विदेश से कॉपी करके अपनाया गया है, ये तो पता है आपको, भारत में बहुत सारी ऐसी चीजें होती है जो कॉपी की जाती है, और ऐसा बात नहीं कि भारत की चीजें उधर कॉपी नहीं की जाती है, क्लियर, वो भी होता है। तो यहां पर देखिए भारत में ऐसा कोई सिस्टम नहीं था कि भाई खुद से जो है मेड इन इंडिया वाला हिसाब से हम खुद ये मैसेज भेज सके, तो ये विदेश का जो सिस्टम अपना करके ये मैसेज भेजा जा रहा है। बाद में हालांकि यहाँ पर डेवलपमेंट हो जाए कि खुद से ये चीज़ें भेजी जाए, लेकिन अभी फिलहाल जो है विदेश से इसके लिए सहायता ली जा रही है। और अभी विकसित देश, चाहे रूस हो, चाहे अमेरिका हो, चाहे फ्रांस हो, चाहे जर्मनी हो, चाहे जापान हो, ये सारे देशों में भी इस प्रकार का जो सिस्टम है वो अपनाया जा रहा है आपदा से बचने के लिए। ओके, तो यह एक सरकार का अच्छी पहल है और इसे हमें एक्सेप्ट भी करना चाहिए, ये हमारे लिए है, क्लियर, इस बात को आपको ध्यान में रखना चाहिए। तो मुझे उम्मीद है दोस्तों कि आप समझ गए होंगे कि भाई ये Emergency Alert Extreme है क्या और ये बड़े लेवल पर भेजा रहा है, ऐसा नहीं कि आपके लिए पर्सनल भेजा जा रहा है, नहीं, ये बड़े लेवल पर भेजा जा रहा है, ठीक है। एक राज्य को चुना जा रहा है, राज्य में भेज दिया गया, दूसरे राज्य में भेज दिया गया, ठीक है। तो ये टेस्टिंग अभी चल ही रही है, चल ही रही है, ठीक है। फिर आपदा के समय में जितना भेजना रहेगा जिस भी क्षेत्र में, वो फिर भेजा जाएगा। और मोबाइल में ही इस चीज़ को क्यों भेजा गया है, इसके पीछे भी रीजन है दोस्तों। अभी मोबाइल फ़ोन जो है, स्मार्टफोन जो है, सभी के पास है लगभग में। और ऐसी स्थिति में होता क्या है कि अगर आप रात को सोए हुए भी हैं तो उस समय तो भाई न्यूज़ देखेंगे नहीं क्या हो रहा है देश में, क्या हो रहा है, है कि नहीं। लेकिन भाई इस मैसेज सिस्टम के द्वारा अगर आप रात में सोए हुए हैं या फिर दिन में भी सोए हुए हैं, आप मोबाइल फ़ोन को नहीं चला रहे हैं, लेकिन जिस तरह से ये मैसेज आता है आप जग जाएंगे और अलर्ट हो जाएंगे। इस बात को आपको ध्यान में रखना चाहिए, ओके। और कई बार है कि अगर न्यूज़ में भी चीज़ें आ रही है, दिखा रही है, तो हम लोग कई बार विश्वास भी नहीं करते हैं। लेकिन अगर ये सरकार के द्वारा, खुद सरकार के डिपार्टमेंट के द्वारा अगर भेजा जाए इस तरह का मैसेज, तो शायद आप तुरंत विश्वास करेंगे और उसके आधार पर आप तुरंत काम करेंगे, ओके। तो ये सारे बेनिफिट है और इस तरह का काम यहाँ पर होना चाहिए, बहुत अच्छी बात है, ठीक है। तो मुझे उम्मीद है दोस्तों अगर आपके पास भी इस तरह का मैसेज जाएगा तो आप घबराएंगे नहीं, आप डरेंगे नहीं कि मेरा मोबाइल अब ब्लास्ट होने वाला नहीं होगा, चिंता मत कीजिए। चलिए दोस्तों, तो आज के लिए इतना ही, अब मिलते हैं अगला वीडियो में। जय हिंद, वंदे मातरम।